आम आद्मी पाटी और बीजेपी के कारेकरताओं के बीच किस तरह का क्लैश हुआ पूरे देश ने देखा गुजरात मुधर अर्विंद के जीवाल को पुलिस वालों ने रोका तो उस पर भी खासा बवाल हुआ हमाए साथ इलेक्शन कमिशनर एचेस ब्रह्मा साथ है एक्स्लूजिवली इस मामले पर बात करने के लिए उनसे बात करते हैं सर शुक्रिया आपने अबेपी निउस को टाइम दिया आपने खुद अपनी आँखों से देखा क्या हुआ कल दिल्ली में चिन्ता है कि यह क्या है और इस पर किस तरह की कारवाई चल रही है सर शीजी मेरा जो वाट मैंने जो कल शाम को देखा गुजराद में या और अपना डेले में दा इंसिदेन इस रेली अनफॉर्चुनेट क्योंकि होना नहीं चाहिए यह अपना सिवले सोसर्ट वेसा गर्वड नहीं होना चाहिए ठीक है समपड़ी इस डान सम्थिंग यह ड़से को रूख दिये थे अर्विन केजरिवाल जा रहे था उनको रोका था अर्विन साब को रूख दिया थे कि पोलिस वाले बोले कि आपका यह अर्विन साब को रूख दिया थे कि आपको भी परमिशन लेना चाहिए इसको आपको पता होना चाहिए इनवे डिफरेंट स्टोरी लेकिन बात यह है कि नोबड़ी हमने तो कल टैन थाड़ी के बात यह एमसीज लागो कर दिया पूरा हिंदुस्तान में इवरी बोड़ी नोस हरार पूरा हिंदुस्तान में एवरी इंधियन नोस एट तो हम चाते कि जो इसा होना नहीं चाहिए लिकिन जब मोडल करना चाहिए अपने तामिल कर दिया पूरा हिंदुस्तान में तो न आपके जो जो भी हो तो इसको लोग करेंगे कि वो लोग जो कम करेंगे वो कम अपना लोग का तेहर होना चाहिए बिना लोग के खिलब नहीं जाना चाहिए हम लोग प्रहमा साब यही मैं पूछना चाहता हूँ दर्शक भी यह जानना चाहेंगे लोग भी यह जानना चाहेंगे हम तो हमको पता नहीं किया प्रोवोकेशन क्या था या नहीं था लेकिन जो हमारा हिंदुस्तान में लोग है हर अर्मी को लोग का पारा अर्मी को इसके पापंदी में रहना चाहिए जो हमको देखना पड़ेगा कि उसका जो हमारा पोलीस ओले जो काम किया है था उनका जो एक्षन भी हमको देखना चाहिए लेकिन हम यह अपिर करूंगा कि उनका हम वो अपिल करते कि वो अपने लोग की तरह लोग की अंदर ही काम करी यानि सर अर्विन केज़िवाल का यह कहना कि मैं नीजी यातरा पे था इसलिए कोड अफ कंड़क के दारे में नहीं आता यह गलत बात है सभी राजनेताओं को इसका ध्यान रखना चाहिए क्या कोई कारवाई होगी सर इस पूरे मामले को ले करके चुनाओ आयों की तरफ करता फिर लखनों में उसका रिटैलियेशन देखने को मिला इसको लेकर के कोई चिंता और क्या चुनाओ आयों किसी तरह की स्ट्रिक्टनेस दिखा सकता है आपके पावर्स जो हैं वो सीमित है नहीं हम तो चाहेंगे कि जो हमरा गौर्वर्मेंट इंडिया जो हो स्टेट हमें जो है स्टेट दिस्टिक में गई अपना जो रेस्पोंसिबटेश जो आप सर अपर केस रिजिस्टर किया जा रहे हैं क्या इस तरह की कारवाई हो सकती है केस रिजिस्टर हो या इंडिविजुल्स के खिलाफ कारवाई हो सकती है बड़े नेताओं के खिलाफ बिल्कुल क्यों नहीं अभी ते एंसीजी शुरू हो गया हम चाहते कि अपना जो ओफिसिल मेंशनरी जो है वह आच्छिता से काम करें ना किसी को पक्षबा दिखाए नहीं एक किसी को कोई अन्फैर निस दिखाए जो लो होना अपने अपने देश का ओ लोग इंप्लेमेंट स्ट्रोंग लिए इस बार आप चुनाओ आयोग स्ट्रिक्ट रवाया दिखाएगा क्योंकि पूरी चुनाओ प्रक्रिया बाकी है सरो अगर ऐसा होता ना हम चाहते कि अपने होना चाहिए और इस तरह के परमेशन अब आप किसी और पार्टी को नहीं देंगे इन पार्टी सब्सक्राइब करना चाहिए और किसी को हरकर भी नहीं होना चाहिए साथ एक आखरी सवाल पूछना जाता हूं सर यह जो दो पाटियां इस क्लैश में वोल्ड थी क्या इनके टॉप लीडर्शिप से आप जवाब तलब करेंगे उनको स्ट्रिक वांनिंग दी जाएए उसक सब्सक्राइब करना चाहिए और किसी भी नेता को इस तरह का हाख इस्तियार नहीं है कि वो वाइलेट करें मॉडल कोड अफ कंडक्ट को रही बात बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कारे करता हूं के बीच जो वाइलेंट क्लैशेज हुए थे इस तरह की वारदात आगे नहीं होने चीए स्ट्रिक्ट तरीके से लौ इंप्लिमेंट किया जाएगा प्रवेन दिवाकर के साथ आशीश कुमार सिंग एबी पी नियूस दिल्ली